दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Pineapple disease जो एक शुगर केन में लगती है, इसके बारे में हम बात करेंगे। इसको पाइनएप्पल क्यों कहते हैं, इसके क्या symptoms होते हैं और क्या इसके management मेजर्स हैं, उसके बारे में हम लोग इसमें डिस्कस करेंगे। दोस्तों, ये जो डिजीज़ है इसका जो कॉजल ऑर्गेनिज्म है वो है सिरेटोसिस पैराडॉक्स। ये फंगस है जो कि इसको कॉज करता है और इस डिजीज़ को मेनली आपको फील्ड में देखने को मिलेगा two to three weeks after planting. आप जब two to three weeks after planting आप देखोगे तो ये डिजीज़ आपको दिखेगा, इसके symptoms अपीयर होंगे। एक्चुअली होता क्या है इसमें, जब हम सेट्स को इसमें प्लांटिंग करते हैं फील्ड में, तो जो सेट्स हैं उसके जो कट पार्ट होता है उधर से ये फंगस क्या होता है, इंटर कर जाता है। और जिसकी वजह से वो जब इंटर कर जाता है उधर से, तो ये क्या करता है, पैरेन्काइमेटस टिश्यू जो होते हैं हमारे इंटरनोड्स के, उसको ये डैमेज करता है। और फाइनली क्या है, जो बड्स होते हैं उनको ये डैमेज कर देगा। तो उससे क्या है, हमारी जर्मिनेशन में प्रॉब्लम आ जाती है। और सपोज that अगर जर्मिनेशन हो भी जाती है तो then what will happen, hardly six to twelve centimetre जो है आपको शुगर केन जो है वो हाइट में दिखने को मिलेगा। तो ये तो एक बहुत बड़ी समस्या है एट द टाइम ऑफ जब हम फील्ड में शुगर का केन का जो सेट्स प्लांट करते हैं, तो इससे क्या हमारी प्लांट पॉपुलेशन जो है वो डैमेज हो जाएगी अगर ये डिजीज हमारे फील्ड में आ जाता है तो। और सूखे की अगर ड्राउट की कंडीशन अगर आपके एरिया में अगर है, अगर ये फंगस आपके फील्ड में अवेलेबल है, तो ये उसको क्या करता है, एसिलरेट कर देता है। मीन्स और जो प्रोसेस है वो काफ़ी आपको सीवियर दिखने लगेगा। और इसके symptoms की अगर हम बात करें तो दोस्तों, इसमें symptoms ये हैं कि पहले तो ये आपको रेड symptoms अफेक्टेड टिश्यू पर दिखेगा और वो रेड जो है वो धीरे से और जैसे जैसे लेटर ऑन स्टेज बढ़ता जाएगा वो आपका डार्क होता जाता है, तो ब्राउन होगा, ब्राउन से फिर वो ब्लैक में कन्वर्ट हो जाता है। और अगर ये सीवियर हो गया तो याद रखिएगा इंटरनोड के अंदर ये क्या कर, कर देता है, कैविटी फॉर्म कर देता है। और ये फंगस जो है जब ये सेट्स के अंदर होता है तो that will आपका प्रिवेंट कर देगा, जो रूट्स निकलते हैं सेट से उनको ये प्रिवेंट कर देता है। और जैसे मैंने पहले बताया था कि ये क्या है कि अगर आपका अफेक्ट इन्फेक्टेड जो सेट से अगर आपने प्लांट कर दिया है तो या तो ये सेट्स सड़ जाते हैं, या जो है अगर जर्मिनेशन होता भी है तो ज़्यादा से ज़्यादा six to twelve centimetre height में अटेंड करता है, जिससे क्या है हमारी पुअर पॉपुलेशन हमारी हो जाती है, पर यूनिट एरिया हम प्लांट पॉपुलेशन को मेंटेन नहीं कर पाते। और कभी-कभी याद रखिएगा कि ये डिजीज़ जो है स्टैंडिंग क्रॉप्स में भी आपको देखने को मिल जाएगा। जैसे कि अगर फील्ड में शुगर केन स्टैंडिंग पोजीशन में है तो कभी-कभी देखते होंगे कि आपके बोरर के अटैक हो गए या रेट्स कट कर दिए या कभी इंजरी लग गई गया किसी एनी फिजिकल सोर्स से, तो उस वहाँ के द्वारा ये क्या होगा, ये पैथोजन फंगस जो है इंटर कर जाएगा, तो आपको स्टैंडिंग क्रॉप में भी ये आपको प्रॉब्लम्स जो symptoms हैं इसके Pineapple disease के ये दिख, दिख सकते हैं। और उसके बाद क्या होगा, ये जो केन में ये स्प्रेड करना स्टार्ट कर देगा और आपकी जो फोलिएज पोर्शन है वो येलोइंग स्टार्ट हो जाएगी और धीरे धीरे प्लांट्स क्या है विदर विदर्ड हो जाएंगे। और अगर आप जो केन को कट करोगे तो उसमें से आपको एक स्मेल निकलेगी और वो स्मेल आपको पाइनएप्पल की तरह जो है स्मेल होता है, सेम वैसे दिखेगा, इसलिए इसको pineapple disease of sugar cane बोलते हैं। अब बात हम कर लेते हैं कि अब management हम इसका कैसे करेंगे। तो दोस्तों पहले तो बता दें आपको, फील्ड में आपको हाइजीनिक एंड सैनिटेशन मेंटेन करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है अगर आप जो है शुगर केन सेट प्लांट करने जा रहे हैं तो। और दूसरी बात, आप ऑलवेज जो है healthy disease free three budded sets को प्लांट करें, जिससे कि आपकी जर्मिनेशन अच्छी होगी। ट्राई करें कि रेजिस्टेंट और टॉलरेंट जो वैरायटियां हैं उन्हीं को ग्रो करें। कोशिश करें कि अपने फील्ड में प्रॉपर आपको ड्रेनेज जो है मेंटेन करें, जिससे कि पानी ना लगे फील्ड में। और कोशिश करें कि जो, जो आपके इस सेट्स प्लांट करने जा रहे हैं उसमें कोई अननेसेसरी डैमेज ना हो। और जो सेट्स हैं आपको ऑर्गेनो मर्क्यूजल्स जो फंजीसाइड्स होते हैं उसे ट्रीट कर लें बोने से पहले, जिससे कि आपका फंगस का इन्वेजन उसमें नहीं होगा। और अपने सेट्स को आप हॉट वाटर के द्वारा भी ट्रीट कर सकते हो, जिससे कि आपका जर्मिनेशन अच्छा होगा और पैथोजन से ये कंप्लीट कर जाएगा। और एक चीज़ जो है कल्चरल प्रैक्टिस है कि आप अगर twenty five, twenty five ton press mud अगर आप अपने फील्ड में अप्लाई कर देते हैं one one week before the planting of the sugar cane set, तो ये देखा गया है कि जो सेट रॉट है, ये जो आपका डिजीज़ है, ये कम पाया जाएगा और आपके शुगर केन में टेलरिंग अच्छी होगी, आपका केन ग्रोथ अच्छा होगा और फाइनली आपको इसकी रिकवरी हो जाएगी। दोस्तों ये था overall about the pineapple disease. Video कैसी लगी इसको कमेंट करके आप बताइएगा और अपने दोस्तों में इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। अगर आप नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और लाइक करना मत भूलिएगा।